नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 16 जनवरी 2024 दिन मंगलवार, पौष मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, षष्ठी तिथि रहेगी रात को ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट तक, फिर सप्तमी तिथि शुरू हो जाएगी। उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र है आज। चंद्रमा मीन राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य मकर राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजकर दस मिनट से दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण काम है आप अभिजीत मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा दोपहर तीन बजकर नौ मिनट से चार बजकर अट्ठाईस मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता, इसलिए राहु काल में कोई भी महत्वपूर्ण काम ना करें। दिशा शूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। विदेश से संबंधित काम बनेंगे, अपने खर्चों को कंट्रोल करें, लड़ाई झगड़े से बचना होगा, लंबी दूरी की यात्रा ना करें, घर वालों से अपने मन की बात कह दें, व्यापार में स्थिति आपके लिए अनुकूल रहेगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग भूरा। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। वृष राशि, धन लाभ के रास्ते बनेंगे, सुख सुविधाओं पर खर्च बढ़ेगा, अचानक यात्रा पर जाना होगा। इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदने के लिए दिन अच्छा है। किसी मित्र से शुभ समाचार मिलेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, नेगेटिव विचारों से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों की नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। करियर में उन्नति के रास्ते खुलेंगे। परिवार से सहयोग मिलेगा। आप सहकर्मियों पर शक ना करें। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। व्यापार में निवेश बढ़ाने का समय है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, हनुमान जी को बूंदी का प्रसाद अर्पित करें।
कर्क राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। रुके हुए काम आपके बनेंगे। सेहत ठीक रहेगी। धन के मामले में लापरवाही ना बरतें। आज जीवन साथी से मतभेद हो सकता है, बातचीत में विनम्रता रखिए। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में धन की स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, वाणी पर नियंत्रण रखें। शुभ रंग सफेद। उपाय, हनुमान जी की आरती करें। सिंह राशि, धैर्य से काम करने का दिन है। वाहन सावधानी से चलाएं। करीबी लोगों से मतभेद हो सकता है। नेगेटिव विचारों से बचें। आपकी कार्यक्षमता बढ़ेगी। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कन्या राशि, आपके खर्चे बढ़ेंगे। अपने जिम्मेदारियों को निभाने में आप कामयाब होंगे। करियर को आगे बढ़ाने के लिए प्रयास तेज करना होगा। प्रेम संबंधों में सफलता मिलेगी। सेहत को लेकर सावधानी बरतें। व्यापार में तरक्की का योग है। जरूरी टिप, काम पर ध्यान दें। शुभ रंग सफेद। उपाय, भगवान गणेश का पूजन करें। अब वक्त है आपके सवाल का। यदि आपके मन में भी सवाल है तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल और सवाल कमेंट बॉक्स में लिखिए, हम वहां से उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है समरजीत दास गुप्ता। ध्यान से सुनिएगा, आपका सवाल ले रहे हैं। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 23 जून 1972, सुबह दस बजकर चौंतीस मिनट, कोलकाता का जन्म है। जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। इनका सवाल ये है कि अभी ये फाइनेंशियल क्राइसिस में है, कब उससे निकलेंगे, कब इनकी नौकरी में जो परेशानियां हैं वो दूर होंगी। समरजीत दास गुप्ता जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर कुंडली तैयार है। आपकी सिंह लग्न की कुंडली है और तुला राशि है। आपका जन्म विशाखा नक्षत्र के तृतीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी शुक्र की महादशा चल रही है जो अप्रैल 2021 से शुरू हुई है और अप्रैल 2041 तक रहेगी। और शुक्र की महादशा में शुक्र की ही अंतर्दशा अप्रैल 2021 से अगस्त 2024 तक रहेगी।
आपकी कुंडली में जो शुक्र है वो कर्म स्थान का स्वामी है और वहीं उनतीस डिग्री का शनि के साथ बैठा हुआ है और उसी की महादशा चल रही है। और शुक्र की दूसरी राशि थर्ड हाउस में है, पराक्रम भाव में है, जहां की चंद्रमा 28 डिग्री का बैठा हुआ है। धैर्य रखिए, आपकी कुंडली के अनुसार अगस्त 2024 के बाद से थोड़ा सा स्थिति में सुधार होना शुरू हो जाएगा। फाइनेंशियल क्राइसिस जो आप बता रहे हैं वो दिख रही है। पहली सलाह तो ये होगी, देखिए आपकी कुंडली में छठे घर जहां से रोग ऋण देखा जाता है, वहां राहु बैठा है तीन डिग्री का, और वहां से ठीक सातवें घर में यानी बारहवें घर में मंगल बैठा है तीन डिग्री का केतु के साथ। मंगल की सातवीं दृष्टि छठे घर पर है। तो कोशिश करें कि आगे से जल्दी से लोन ना लें, लोन लेने से बचें, और जो लोन है, अगर धन की कमी है, परेशानी है, तो उसको संभालने का प्रयास करिए। धीरे धीरे लोन चुकाइए और अपने खर्चों को कंट्रोल करिए। बेवजह गैर ज़रूरी चीज़ों पर धन खर्च करने से बचें। फाइनेंशियल आपकी जो स्थिति है वो धीरे धीरे ठीक होनी शुरू होगी अगस्त 2024 के बाद से, जब सूर्य की अंतर्दशा आएगी, लेकिन एकदम से ठीक नहीं होगी, इसलिए ध्यान रखिएगा, धीरे धीरे ठीक होगी। धैर्य रखने का समय है। जो उपाय आपको बताने जा रहे हैं ये उपाय करिएगा। पहला उपाय, भाग्य का स्वामी मंगल बारहवें घर में बैठा है, तो मंगल से अनुकूल फल मिले इसके लिए नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करिए। पाठ करने का समय, स्थान, आसन एक रखें। दूसरा उपाय, प्रतिदिन भगवान सूर्य को अर्घ दें और ओम घृण सूर्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करें। तीसरा उपाय, हर सोमवार और शनिवार के दिन कम से कम तीन गरीबों को भोजन दान करें, शुद्ध शाकाहारी भोजन सोमवार और शनिवार के दिन। और नियमित रूप से भगवान शिव के मंदिर जाएं, भगवान शिव को जल चढ़ाएं, भगवान शिव की आरती करें और उनसे प्रार्थना करें कि आपकी ये जो परेशानी है ये दूर हो। ये उपाय करना शुरू करिए, धीरे धीरे स्थितियां बदलेंगी और आपकी परेशानियां भी दूर होंगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, वहां से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अब बात तुला राशि की। धन संबंधी फैसले तुला राशि वाले सोच समझ कर करें। चोट चपेट से बचें। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। विदेश से लाभ का समाचार प्राप्त होगा। क्रोध से, गुस्से से आज बचिए। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, लक्ष्मी जी की आरती करें।
वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों की नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। भाग्य का साथ मिलेगा। धन प्राप्ति के मार्ग में आ रही बाधाएं दूर होंगी। बॉस आपके काम की सराहना करेंगे। प्रॉपर्टी खरीदने का योग है। व्यापार में स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, हनुमान जी की आरती करें। धनु राशि, मेहनत का फल प्राप्त होगा। यात्रा से लाभ का योग है। करियर में तरक्की के अवसर मिलेंगे। मित्रों से मुलाकात होगी। संतान को लेकर चिंता रहेगी। व्यापार को आगे बढ़ाने का समय है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। मकर राशि, रिश्तेदारों से मतभेद हो सकता है। जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। जीवन साथी की सलाह से आपके काम बनेंगे। प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई अहम फैसला आज ना करें। घर में तनाव ना बढ़ने दें। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, अहंकार से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। कुंभ राशि, मान यश मिलेगा। आय बढ़ाने के लिए और प्रयास करना होगा। खुद को मोटिवेट करने की कोशिश करिए। मन की चिंता दूर होगी। स्वभाव में चिड़चिड़ापन ना बढ़ने दें। व्यापार से जुड़े काम बनेंगे। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। मीन राशि, संघर्ष के बाद धन मिलेगा। मानसिक तनाव दूर होगा। सरकारी अधिकारियों से मुलाकात होगी। परिवार में सुख बढ़ेगा। सेहत को लेकर चिंता रहेगी। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, हनुमान जी की आरती करें। राशि चक्र में अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। कल फिर आपसे मुलाकात होगी। आप सबका दिन बहुत अच्छा बीते और जिन लोगों का जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला पूरा साल शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।